श्री गणेशाय नमः। ओम भूर्भुवः स्वाहा। ओम तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। जय जीवदानी। मैं Kamini Khanna, beauty with astrology की फाउंडर, आप सभी singh rashi वाले प्यारे दर्शकों के साथ आपको 2022 अत्यंत ही शुभ जाए। वैसे देखा जाए तो ये शुक्र का साल है 2022 न्यूमरोलॉजिकली, और सुख, आनंद, वैभव, ऐश्वर्य, अपार धन और कृपा बरसाने वाला महालक्ष्मी का साल आपके लिए भी शुभ हो, क्योंकि शुक्र स्वामी होते हैं आपके कार्यों के स्वामी होते हैं, आपके पराक्रम के, उत्साह के और उमंग के, और आप होते हैं धाड़सी, तेजस्वी, परोपकारी, बहुत ज्यादा नाम काम वाले नेता, अभिनेता और बहुत ज्यादा पराक्रम वाले, उत्साह वाले, जोर से काम करने वाले, लेकिन कभी कभी स्वाभिमानी, अभिमानी, डोमिनेटिंग भी हो सकते हैं आप। और शुक्र के इस साल में है आपको अपने कार्यों पर डट के काम करना, क्योंकि साल आपके थोड़ा सा विपरीत स्वभाव का न्यूमरोलॉजिकली है और आपको इससे विरोध में जाके, क्योंकि आपके दशम के और आपके पराक्रम के स्वामी है शुक्र, ये आपको काम तो जरूर देगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं singh rashi वालों के लिए, आपके लिए ये कैसा साल जाएगा। मैंने बिल्कुल सविस्तर लिख के लाया है, बहुत मेहनत की है और मैं जानती हूँ कि आप कैसे हैं। आपको मीन मेक बिल्कुल पसंद नहीं, आप बहुत सही सही सब एकदम अप्रोप्रिएट चाहते हो। आपका स्वभाव मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ और इसलिए मैं आप लोगों के लिए लिख कर लाई हूँ कि आपको डे वाइज कैसे जाने वाला है। ये जो राशिफल है मैं singh लग्न और singh rashi दोनों के लिए लेकर आई हूँ, तो दोनों singh लग्न और singh rashi वाले ये राशिफल देख सकते हैं। और आपको अगर कंसल्टेंसी चाहिए तो व्हाट्सएप नंबर मैंने दिया हुआ है इसी वीडियो के अंदर, उस पर जाकर आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। अब सूर्य जो है ये 15 दिसंबर 2021 को 14 जनवरी तक जो धनु राशि में रहते हैं, सबको पता है। और फिर मकर संक्रांति आती है, मकर में मकर संक्रांति। तो याद रहे कि साल की शुरुआत में तो धनु में रह के आप बहुत ही ज्यादा एंजॉय करोगे। पंचम में आपकी स्थिति और माइंड फ्रेश रहेगा, बहुत सारे काम सूझेंगे आपको। गुरु की स्थिति आगे जाकर अच्छी होगी जो 13 अप्रैल के बाद, लेकिन तब तक भी आप अपने कार्यों को बहुत व्यावसायिकता से और बच्चों के साथ मिलके और उनके अध्ययन पढ़ाई के लिए, अपनी पढ़ाई के लिए बहुत सारे काम करने की कोशिश करोगे और साल की शुरुआत आपके लिए बहुत अच्छी होगी। लेकिन जब 14 जनवरी आएगी और मकर में सूर्य आएंगे तो याद रखिए इस बार मकर में जो है शनि विराजमान है और ये शनि जो है इनके साथ जब सूर्य आएंगे तो सूर्य थोड़े से उदास होते हैं। एक है कालीमा और एक है उजियारा। आप हैं उजियारा और शनि जो है आपको आप लोगों को अस्त करते हैं। यहाँ पर शनि आपको उदास करने की कोशिश करेंगे। 14 जनवरी से लेकर 14 फरवरी तक आपको कोई लोन से रिलेटेड काम, किसी का लेन देन का नहीं करना है। आपको कर्ज नहीं उठाने हैं, ना कर्ज देने हैं। आपको क्या करना है, आपको तबीयत का ध्यान रखना है, हड्डियों से रिलेटेड, स्कल, दांत, आंखें, स्पाइन, आपकी आत्मा, आपके पिता की तबीयत, सबका ध्यान रखना है। ये कौन सी तारीख है? 14 जनवरी से लेकर 14 फरवरी तक। उसके बाद जो है सूर्य मीन के हो जाएंगे और मीन के होके भी आपको तबीयत के लिए तो हिदायत देंगे, लेकिन फिर आप अपना व्यवसाय बढ़ाने की कोशिश करेंगे, आप अपनी पर्सनालिटी को निखारने की कोशिश करेंगे। आपको कोई व्यवसायिक पार्टनर भी इसमें मिल सकता है। याद रहे कि इन दिनों जो शनि है वो शनि आपकी तीसरी दृष्टि डालता है आपके हेल्थ पर, तो थोड़ा बहुत आपको हेल्थ, मसल से रिलेटेड, क्योंकि हड्डी से रिलेटेड समस्याएं जिनका सूर्य अच्छा ना हो उनको होती हैं, लेकिन जिनका सूर्य अच्छा है तो वो अष्टम में भी नुकसान नहीं करता है और आपके व्यवसाय को बढ़ाता है। ऐसे में शनि की ये तीसरी दृष्टि आपको बिल्कुल हार्म ना करे, इसलिए आप आदित्य हृदय स्तोत्र के पाठ करते रहें। आप कर सकते हैं, सूर्य को जल चढ़ा सकते हैं, गायत्री के जाप कर सकते हैं। इसके बाद मैं आपको बताऊं कि आपकी अगली स्थिति क्या है। 14 अप्रैल से लेकर आप 14 मई तक बहुत ही खुश रहेंगे, उत्साह में रहेंगे, पराक्रम में रहेंगे, क्योंकि सूर्य उच्च के रहेंगे। और सूर्य उच्च के जब मेष में आएंगे तो फिर आप स्थिति को बहुत एंजॉय करेंगे। अब आप जानते हैं कि 2023 में एक साल बाद मेष में रहेंगे राहु, अभी नहीं है। 12 अप्रैल को राहु मेष राशि में प्रवेश करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले सूर्य वहां से होकर गुजर चुके होंगे, सूर्य अपना करिश्मा दिखा चुके होंगे। बहुत सारे नेता अभिनेता को इससे फायदा होगा, बहुत सारे सरकारी दफ्तरों में काम करने वाले लोगों को इससे फायदा होगा, बहुत सारे गवर्नमेंट से रिलेटेड कोई काम अटके हुए होंगे तो हो जाएंगे, आपको बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स मिलेंगे। और इन दिनों आप अपनी पाँव बारा कर सकते हो, आपका सिर कढ़ाई में और उंगलियां घी में रहेंगी। इसके बाद अगर हम बात करें कि आपकी कब से लेके कब तक स्थिति बहुत अच्छी चलेगी, तो आपकी स्थिति अभी भी आगे चल के अच्छी चलने वाली है। ये उच्च के जब से हुए 14 अप्रैल को, उसके बाद 14 मई में वृष के हो जाएंगे, तो यहाँ भी आपके कई सारे ये singh लगन वाले और singh राशि वाले, मैं बताना भूल गई थी आपको कि singh लग्न और singh राशि वालों के लिए, दोनों के लिए है ये राशि भविष्य। तो आपका जो कार्य स्थल पर आपके कार्य उसमें बहुत उत्साह देंगे, प्रोवाइडेडली आपके दशम स्थान पे वहां पर शुक्र ना बैठे हों तो आपके काम अचानक से बूम पकड़ेंगे। उसके बाद मिथुन में आएंगे सूर्य 15 जून से लेकर 16 जुलाई, तो आपको सरकारी दरबारी कामों से जो काम किया था उसका पैसा मिलेगा। आपके कोर्ट केसेस विवाद इससे आप बाहर निकलेंगे। आपके कोई पैतृक संपत्ति से काम थे तो उसमें सुख मिलेगा आपको। 17 अगस्त को सूर्य स्वग्रही होने वाले हैं, तो 17 अगस्त से लेकर 17 सितंबर तक आप फिर से एंजॉय करेंगे स्थितियों को बहुत ज्यादा, लेकिन इस दौरान आप पर पूर्ण दृष्टि रहेगी शनि की।
याद रहे कि शनि की दृष्टि रहने के कारण बहुत सारा काम करने का मन है, लेकिन थोड़ा बहुत हो रहा है। बहुत कुछ करने का मन है नेतागिरी अभिनेतागिरी में, दफ्तरों में, लेकिन थोड़ा बहुत कुछ कम हो रहा है, थोड़ा तबीयत का ध्यान रखना पड़ रहा है। तो ये शनि की दृष्टि से आपको खबरदार रहना पड़ेगा, क्योंकि उस दौरान 29 अप्रैल के बाद शनि जो है वो कुंभ में प्रवेश कर गए होंगे। 17 अगस्त को singh में स्वग्रही हो जाएंगे सूर्य, और ये बहुत एंजॉय करेंगे स्थिति अपनी, क्योंकि यहाँ पर जो शनि है वो 12 जुलाई से लेके 17 जनवरी तक फिर जो है मकर में आ गए होंगे और शनि की सूर्य पर अब दृष्टि नहीं पड़ेगी और सूर्य फिर राजा बनकर बैठेंगे। तो सूर्य बच गए थे राहु से, सूर्य बच गए थे शनि से इस बार, और पूरा कारनामा दिखा के जाएंगे, अपना काम करके जाएंगे। नेतागिरी अभिनेतागिरी में उनका नाम हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कोई बड़े ओहदे पर पहुंचना तो इंक्रीमेंट हो जाएगा और ये टाइम आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। 17 सितंबर के बाद सूर्य जो है कन्या में रहेंगे तो धन लाएंगे, जो काम किया था उससे। परिवार में ओज और वाणी में ओज, और परिवार में बड़े रिस्पेक्टेड लोग, आपके बोलने से बड़ी रिस्पेक्ट, आपका नाम, आपकी बड़ी प्रशंसा होगी। तो जो कन्या में सूर्य आएंगे तो पूर्ण दृष्टि रहेगी इन पर गुरु की, और गुरु की दृष्टि रहने के कारण ये बड़े ही तेजस्वी हो जाएंगे। नॉलेज हासिल करके अपने परिवार को देंगे, उनकी उन्नति और उनके संचित धन को बढ़ाने में उनकी बहुत सहायता करेंगे। अब एक स्थिति आती है साल में एक बार जब सूर्य जो है तुला में प्रवेश करके नीच के हो जाते हैं। इन दिनों तो तुला में कहते हैं ना अभी कोई ग्रह नहीं है, लेकिन तब जाकर केतु वहां पर विराजमान रहेंगे और केतु मंगल का सब बिहेव करते हैं, तो केतु सूर्य को इतना नुकसान नहीं पहुंचाने वाले, लेकिन फिर भी सूर्य जो है तुला में प्रवेश करके अपने आप को थोड़ा सा अनकंफर्टेबल पाते हैं। उनका पराक्रम, उनका शौर्य कम हो जाता है, जितना चाहते हैं उतना वो रिजल्ट नहीं दे पाते हैं। और उसके बाद हम बात करें तो 16 नवंबर के बाद वृश्चिक में और उसके बाद वर्ष पर्यंत धनु में रहेंगे सूर्य, और ये स्थितियां आपके लिए अच्छी रहेंगी। कुल मिला के अगर मैं कहूं तो ये साल आपके लिए बहुत अच्छा है। हम बात करते हैं यहाँ पर राहु केतु और शनि गुरु की, तो शनि जो है वो विराजमान रहेंगे 29 अप्रैल तक मकर राशि में, और मकर राशि में रह के वो तीसरी दृष्टि से आपके अष्टम भाव को देखते हैं तो आपको तबीयत संभालना, आपके द्वादश भाव को देखते हैं तो खर्चों पर कंट्रोल रखना, अपने विदेश रिलेटेड काम और अपने प्रेम संबंधों को संभालना। और शनि की जो दशम दृष्टि है वो आपके उत्साह, आपके उमंग, आपके पराक्रम पर है, तो वहां पर आप कर पाएंगे, क्योंकि ये जो शनि का जो स्थानांतरण है ये जब हट जाएगा तो फिर ये स्थितियां नहीं रहेंगी। लेकिन तब तक आप पर ये जो शनि का जो कोप है, शनि की जो दृष्टियां हैं, इससे बचने के लिए आप कर सकते हैं आदित्य हृदय स्तोत्र के पाठ, गायत्री के जाप आप कर सकते हैं, सूर्य के 12 नामों का पाठ आप कर सकते हैं, सूर्य में बैठ के ओम का जाप, सूर्य की रोशनी में बैठ के ओम का जाप, जिससे आपके मन की आत्मा की शक्तियां बढ़ जाएं। अब बात करते हैं उनके शनि जो हैं ये वापस मकर में आने वाले हैं, और मकर में आके फिर ये अपना जलवा जो है वो कुंभ से हटाकर फिर मकर में दिखाएंगे। इनके षष्ठ स्थान पर जब रहेंगे तो अभी भी षष्ठ स्थान पर है 29 अप्रैल तक, और उसके बाद जुलाई के बाद भी 12 जुलाई के बाद भी ये षष्ठ स्थान में रहेंगे वर्ष पर्यंत। तो यहाँ पर आपका कारोबार बढ़ाते हैं शनि, यहाँ पर आपको आगे लेके जाते हैं विदेश रिलेटेड कामों में। हालांकि सब विरोधी स्वभाव के लोग मिलते हैं, हालांकि शनि की दृष्टि के कारण आप इससे आश्वस्त नहीं हैं, आप अपने प्रेम संबंधों से आश्वस्त नहीं हैं, लेकिन फिर भी शनि आपको काफी आनंद देते हैं इस स्थितियों का। अब बात करेंगे कि शनि जो है वो आगे चल के आपके सप्तम भाव में आ जाएंगे तो क्या करेंगे। अब सप्तम भाव में आएंगे शनि तो आप पर पूर्ण दृष्टि रहेगी, आपके प्रयासों पर, आपके ऑफर्स पर पूर्ण दृष्टि रहेगी, आपके घर परिवार पर पूर्ण दृष्टि रहेगी। तो वो जो पीरियड है आपका 29 अप्रैल से लेके 12 जुलाई तक, उसमें आपको बहुत ज्यादा आश्वस्त नहीं हो जाना है कि मेरा सब अच्छा हो रहा है तो अब मैं रिलैक्स हो जाऊं, बिंदास हो जाऊं। आपको ध्यान रखना पड़ेगा, कामों का ध्यान रखना पड़ेगा, आपको विवाहित जीवन में अपनी जो डोमिनेशन आप सह रहे होंगे उसका भी ध्यान रखना पड़ेगा, स्पेस बना के चलना पड़ेगा, तबीयत संभालनी पड़ेगी। जैसे मैं कहती हूँ हमेशा, हड्डी, दांत, स्कल, आंखें, स्पाइन, इन सब चीजों की तकलीफ ना हो, ये संभालना पड़ेगा। और आपको घर परिवार की व्यवस्था और माता की तबीयत का ध्यान रखना पड़ेगा। अब अगर गुरु की बात करूं तो गुरु 20 नवंबर के बाद कुंभ में आने वाले हैं और आपकी शादी की योग बनेंगे। आप शादी कर सकते हैं, व्यवसाय बढ़ा सकते हैं, व्यवसायिक क्षेत्र में आपका नाम होगा, आपकी वाहवाह होगी, आप में तेज आएगा, आपका बल आएगा। और जो गुरु की दृष्टि, पंचम दृष्टि पड़ती है आपके धन स्थान पे, वो आपको लेकर कहते हैं ना कोर्ट केसेस और विवाद और पैतृक संपत्ति से रिलेटेड सब परेशानियां इनसे बाहर निकालती है। साथ साथ गुरु आपको धार्मिक यात्राओं पर ले जाते हैं, खुशियां देते हैं प्रवास में। और जब गुरु जो है ये 13 अप्रैल को आपके अष्टम में आ जाएंगे तो याद रखिएगा आपने जो शादी की होगी उस शादी को आपको प्यार से संभालना होगा। आपको वैसे तो व्यवसाय बढ़ेगा, विवाहित जीवन का सपोर्ट भी रहेगा, लेकिन छोटी छोटी बातें जो नागवार गुजरती हैं उनका ध्यान रखना। स्वग्रही है गुरु, ऐसी कोई स्थिति बुरी नहीं बनती। धन आपका संभालना पड़ेगा, संचित धन संभालना पड़ेगा आपको। हालांकि विदेश रिलेटेड काम बढ़ेंगे और घर परिवार को जो शनि बिगाड़ रहे थे वो यहाँ पर गुरु आपका ध्यान रखेंगे। तो एक आदमी बिगाड़ने को तो आया था, लेकिन दूसरे आदमी ने ध्यान रख लिया तो बात बराबर हो गई। तो मैं kamini khanna बता रही थी, singh rashi वालों के लिए 2022 अच्छा जाने वाला है। थोड़ा बहुत इधर उधर होता है तो संभाल लेते हैं हम सब, तो क्या प्रॉब्लम है उसमें। जो कुछ अच्छा है उसमें अपना अच्छा हिम्मत, हौसले और काम करके बढ़ा लो। मैंने आपको सभी पूरी डेट वाइज जायजा दिया है और आपको बहुत अच्छा जाए ये साल। शुभ दीपावली भी, और ये साल आपके अनेकों काम करे, ऐश्वर्य, सुख, संपन्न, धन लाभ, और आपकी प्रकृति, आपका स्वास्थ्य अच्छा रहे, आप परिवार के साथ खुश रहें, ऐसी मैं प्रभु से प्रार्थना करती हूँ।
जय जीवदानी। ब्यूटी विद astrology की फाउंडर मैं kamini khanna आप सभी को देती हूँ ढेर सारी शुभ मंगल बधाइयाँ, दीपावली की भी और 2022 की भी। ईश्वर करे आपको ये साल बहुत ही अच्छा जाए। पेंडेमिक का एंडेमिक हो गया है, आपको स्वास्थ्य और आरोग्य और संपदा ऐश्वर्य सब कुछ भरपूर मिले, आपका परिवार और आप खुश रहें, ढेर सारी खुशियां आपके घर में आए और आप उन्नति की मार्ग पर चलें। मैं जो ये राशिफल बताऊंगी ये आपकी राशि के स्वामी और लग्न के स्वामी दोनों के हिसाब से होगा, तो राशि और लग्न दोनों के हिसाब से आप ये मेरा राशिफल देख सकते हैं। जिन लोगों को कंसल्टेंसी चाहिए उनके लिए मैंने व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है। तो 2022 की और दीपावली की एक बार फिर मैं देती हूँ ढेर सारी शुभ मंगल कामनाएं। God bless you all.